Hi friends, welcome to Sabari's cuisine. आज हम कीमा के साथ सूखे मटर के छोले बनाएँगे, जिसको बंगाली में घुगनी बोलते हैं। इस रेसिपी को हम मटन कीमा से बनाएँगे। इसको बनाना बहुत ही आसान है। इसको आप रोटी, पराठा, चपाती, पूरी के साथ सर्व कर सकते हैं। रेसिपी अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मिलता रहे मेरा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। चलिए सूखे मटर के छोले या फिर घुगनी को बनाना शुरू करते हैं।
कीमा मटर बनाने के लिए हम लेंगे आधा किलो पीला मटर, इसको घुगनी मटर भी बोलते हैं। मटर को हमने ओवरनाइट भिगो के रख दिया था। इसके बाद इसको नमक डाल के प्रेशर कुकर में दो सीटी लगा के बॉईल करके ले लिया है। एक बड़ा साइज़ का आलू जिसको मैंने क्यूब शेप में काट कर लिया है। मटन कीमा लेंगे 300 ग्राम। इसको बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई को अच्छे से गर्म करेंगे। इसके अंदर डाल देंगे चार टेबल स्पून सरसों का तेल। तेल को स्प्रेड कर देंगे और गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तेल गर्म होने के बाद इसके अंदर डालेंगे आलू। इसके अंदर डालेंगे वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, वन फोर टी स्पून नमक। अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको फ्राई कर लेंगे। आलू फ्राई हो चुका है, इसको हम एक बोल में निकाल के रख देंगे। सेम तेल के अंदर डालेंगे पाँच हरी इलायची, चार लौंग, दो दालचीनी का टुकड़ा, दो सूखी लाल मिर्च, दो तेजपत्ता, हाफ़ टी स्पून जीरा। सारे खड़े मसाले तेल के अंदर डाल देंगे और इसको कुछ सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। अब इसके अंदर डाल देंगे दो प्याज बारीक कटा हुआ। प्याज को गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। प्याज फ्राई हो चुका है। इसके अंदर डाल देंगे दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, इसको फ्राई करेंगे। चार पीस बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, तीखा आप आपके स्वाद के अनुसार डालिए। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अब डाल देंगे दो बारीक कटा हुआ टमाटर। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम फ्लेम को लो में रखेंगे और इसके अंदर डालेंगे हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून जीरा पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, डेढ़ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप आपके स्वाद के अनुसार डालें। अब आप सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको भूनते रहेंगे। अब हम इसके अंदर डाल देंगे मटन कीमा। साथ साथ डाल देंगे नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें। कीमा को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको भूनते रहेंगे। अब हम फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे और इसको कवर करके 10 मिनट के लिए भून लेंगे। 10 मिनट के बाद देखिए थोड़ा थोड़ा तेल निकल के आ रहा है। तीन टेबल स्पून के करीब पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसको फिर से कवर करके पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में भुनेंगे। देखिए मसालों से तेल निकल के आ रहा है, इसका मतलब मसाला भून चुका है। इसको एक बार फिर से मिक्स कर देंगे। इसके अंदर डाल देंगे फ्राई किया हुआ आलू, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब डालेंगे बॉईल किया हुआ मटर। मटर को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। फ्लेम को मीडियम टू हाई पे रखना है। अब हम डालेंगे दो कप पानी। आप जितना ग्रेवी रखना चाहते हैं, पानी आप उसी हिसाब से डालें। पानी के साथ मटर को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम फ्लेम को हाई में कर देंगे और उसको कवर करके पाँच मिनट के लिए बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। इसके अंदर डालेंगे नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें और डालेंगे एक टीस्पून शक्कर। अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसको पाँच मिनट के लिए बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। आप डालेंगे एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, डेढ़ टीस्पून बंगाली भाजा मसाला और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अब डालेंगे एक टेबलस्पून घी। घी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे। कीमा मटर बनके तैयार है। अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। इसको हम एक सर्विंग बोल में निकाल के रख देंगे। ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे थोड़ा सा भजा मसाला, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, थोड़ा सा नींबू का रस। इस रेसिपी को आप घर पर बनाइए और एंजॉय कीजिए। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.